हाय एवरीवन, नमस्ते। और मैं आपके साथ दोबारा आ गया हूं Accounts Ke Funde में, जहां पर हम अकाउंटिंग के पूरे के पूरे चैप्टर को विद इन 10 मिनट में निपटाएंगे। और आज हम लोगों के पास जो चैप्टर है उसका नाम है Depreciation. Depreciation में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं, हम क्यों हो लगता है Depreciation, Depreciation की relevance, meaning, methods of charging depreciation, method of accounting, sale of asset, revaluation of asset, repair and renewals, change in estimated useful life and change in method of depreciation. इतना काम करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लीजिए, अब सबसे पहले बात आती है Depreciation का मतलब क्या होता है। आप लोगों ने सोचा Depreciation का मतलब होता है fall in the value, reduction in the value of asset, जबकि ऐसा नहीं होता। Depreciation का मतलब होता है, Depreciation का मतलब होता है हमने कोई एसेट लिया, एसेट लिया, उसकी कॉस्ट उसकी यूजफुल लाइफ तक डिस्ट्रीब्यूट होगी। एक कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं मैचिंग कॉन्सेप्ट। मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या कहता है? मैचिंग कॉन्सेप्ट कहता है आपका रेवेन्यू और आपके खर्चे आपस में मैच होने चाहिए। अब भैया जब आपने मान लीजिए कोई प्लांट एंड मशीनरी ली जो 5 साल तक चलेगी, अब आप उस प्लांट एंड मशीनरी का इस्तेमाल करके आउटपुट 5 साल तक बनाओगे, सेल 5 साल तक करोगे, रेवेन्यू 5 साल तक जनरेट करोगे, तो logically as per matching concept उसकी कॉस्ट को भी आपको 5 सालों में डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए कि नहीं। ये एक कारण होता है Depreciation का। तो Depreciation होता है allocation of the cost of fixed tangible assets over the useful life. ठीक है जी, अगली चीज आती है सर कॉस्ट का मतलब क्या होता है। कॉस्ट का मतलब होता है जब तक एसेट रेडी टू यूज नहीं हो जाता। क्या बोला मैंने? जब तक एसेट रेडी टू यूज नहीं हो जाता तब तक के सारे खर्चे कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट बनते हैं। जब तक एसेट रेडी टू यूज नहीं हो जाता तब तक कॉस्ट एसेट के ऊपर लगे हुए सारे खर्चे कॉस्ट का पार्ट बनेंगे। अगली चीज आती है मेथड्स ऑफ चार्जिंग Depreciation. आपने 11वीं 12वीं में केवल दो मेथड पढ़े, स्ट्रेट लाइन मेथड और डब्ल्यू डी वी मेथड। हमारे यहां पर हैं बहुत सारे मेथड, जैसे कि straight line method, W D V method, production unit method, machine hour method, depletion method, sum of years of digit method और एन्यूटी मेथड। जब हमने बात करी production unit method, production unit method ऐसी जगहों पर लगता है जहां पर आपकी मशीन या एसेट की लाइफ यूनिट में होती है कि भैया इतने यूनिट बना देगी। तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपको सिंपल लॉजिक पकड़ना पड़ेगा कि Depreciation एक यूनिट की निकाल लीजिए। एक यूनिट की Depreciation मतलब, एक यूनिट की Depreciation मतलब cost of asset minus salvage value. 100 रुपये कॉस्ट थी, पांच साल की लाइफ में दस रुपये सैल्वेज वैल्यू थी तो बचा नब्बे रुपया divided by total number of units which can be produced. Total number of units which can be produced divide कर देंगे तो एक यूनिट की आ जाएगी। अब आप मल्टीप्लाई कर दीजिए जितने यूनिट, जितने यूनिट वह मशीन बना रही है उससे, तो आपका सिंपल से निकल के आएगा प्रोडक्शन यूनिट मेथड के द्वारा निकाला गया Depreciation. अब जब आप ये वर्ड यूनिट को रिप्लेस कर देंगे आवर से, जब आप यूनिट वर्ड को रिप्लेस कर देंगे आवर से, घंटों से, तो वो बन जाएगा मशीन आवर मेथड। इसका मतलब production unit method, machine hour method दोनों भाई भाई हैं, केवल इनका नाम बदला हुआ है, दोनों का लॉजिक सेम है। आपको एक यूनिट या फिर एक घंटे की Depreciation निकालनी है और उसे मल्टीप्लाई कर देना है जितनी यूनिट आपने बनाई या फिर जितने घंटे आपने वो मशीन यूज करी। आगे बढ़ते हैं सर। इसके बाद आता है मेरा डिप्लीशन मेथड। ये डिप्लीशन मेथड जैसा नाम है वैसा काम है। डिप्लीशन मेथड कहाँ लगता है? डिप्लीशन मेथड लगता है नेचुरल रिसोर्सेज पर, माइंस पर, मिनरल्स पर। यहां पर भी लॉजिक वही चलेगा। मान लीजिए मैंने एक कोल माइन खरीदी एक करोड़ रुपए की, जो मेरे को एक लाख मैट्रिक टन, एक लाख मैट्रिक टन कोयला निकाल के देगी पांच साल में। तो एक करोड़ डिवाइडेड बाय एक लाख, सौ रुपए पर मैट्रिक टन क्या आ गया? ये आ गया मेरा depreciation as per depletion method एक मैट्रिक टन का। मान लीजिए मैंने 500 मैट्रिक टन कोयला निकाला तो 100 मल्टीप्लाई बाय 500, तो क्या मैं कहूं depletion, depreciation by unit, unit method और machine hour method same line पर चलते हैं। अगला आता है मेरे भैया sum of years of digit method. Sum of years of digit method मतलब जैसा नाम वैसा मेथड। यहां पर Depreciation कैसे निकलती है आपको समझना पड़ेगा। यहां Depreciation निकलती है cost minus salvage value divided by sum of years of useful life. मतलब आपको सम ऑफ ईयर्स करना है। मान लीजिए अगर आपके एसेट की लाइफ पांच साल है तो one plus two plus three plus four plus five, पंद्रह आएगा यहां पर नीचे लिखा हुआ। Multiply by number of years of remaining life, कितने साल लाइफ बची है including the current year, current year को मिला के कितनी लाइफ बची है वो आएगा यहाँ पर। एग्जाम्पल भी दे रखा है मैंने। मान लीजिए मशीन वन एक लाख छब्बीस हजार रुपए की कॉस्ट है, यूजफुल लाइफ पांच साल है, सैल्वेज वैल्यू छह हजार है। Depreciation बताओ, Depreciation बताओ फॉर फोर्थ ईयर, ठीक है जी। Depreciation वही कॉस्ट एक लाख छब्बीस हजार माइनस सैल्वेज वैल्यू छह हजार divided by sum of years पंद्रह। अब नंबर ऑफ ईयर्स, चौथे साल की Depreciation निकालनी है तो चौथे साल को इंक्लूड करके चौथा और पांचवा, नंबर ऑफ ईयर्स तो दो ही बचे हैं ना, तो मल्टीप्लाई बाय दो, तो ऐसे निकलता है आपका sum of years of digit method. I hope आपको बात समझ में आई होगी। उसके आगे चलते हैं, फिर आता है straight line method. Straight line method बहुत सिंपल सी चीज है, सेम रहता है Depreciation, लेकिन यहां पर भी दो चीजें आती हैं, रेट गिवन है या फिर कॉस्ट, सैल्वेज वैल्यू और यूजफुल लाइफ गिवन है। अगर आपको रेट गिवन है तो आप उसी रेट को लगा देंगे एसेट की कॉस्ट पर और वो आपकी Depreciation पर ईयर चालू हो जाएगा। अगर आपको सैल्वेज वैल्यू, कॉस्ट ये सब गिवन है तो आप करेंगे cost minus salvage value divided by useful life. Example मैंने यहां पर दिया, कॉस्ट ऑफ मशीन पांच लाख है, Depreciation ten percent on original cost है, सीधे लगा दीजिए टेन परसेंट, पचास हजार आ गया। इसी को कंटिन्यू करें दस साल तक। लेकिन अगर कॉस्ट ऑफ मशीन एक हजार, एक लाख है, सैल्वेज वैल्यू दस हजार है, यूजफुल लाइफ पांच साल है, तो ऐसे केस में जो Depreciation निकलेगी वो निकलेगी एक लाख माइनस दस हजार डिवाइडेड बाय पांच, यही वाला फॉर्मूला लगा के। ठीक है, क्लियर होती है बात। आखिरी आता है हमारा written down value method. Written down value method हमसे क्या कहता है, वो कहता है भैया जो भी Depreciation लगेगी वो ईयर बाय ईयर डिक्रीज होती रहेगी। Production unit done, machine hour done, depletion done, sum of years of digit method done, S L M done, W D V done. Last आता है सातवां मेथड, एन्यूटी मेथड। बहुत सिंपल है। एन्यूटी मेथड के अंदर Depreciation जो लगती है वो लगती है cost multiply by the present value factor, जो कि आपको क्वेश्चन में गिवन होगा। यहां मैंने खत्म करे within seven to eight minutes depreciation के मेथड्स। अगले के अंदर accounting, change in useful life, change in rate, ये सब कुछ निपटाएंगे। जिस भी और टॉपिक पर चाहिए कमेंट करके बताते रहेंगे। Thank you.